लाहर में चीलों को मारने के लिए शेहरियों को एक हजार मौवजा देने की तजवीज दी गई है मेट्रोपॉलिटन कॉर्पॉरेशन का अनोखा एकदाप चील गोश्ट बेशने वालों के खिलाफ कारवाई के वज़ाए चीलों को ही मारने का फैसला कर लिया गया लाहर की फिजा में चीलों के गौल पर वास करते नजर आते हैं खास दोर पर दरियार रावी के पुल, डंपिंग साइड एरिया और लाहर कनाल रोड के साथ वो इलाके जहां चील गोश्ट बेशने वाले खड़े होते हैं हकुमत ने चील गोश्ट बीचने पर पाबंदी आयट कर रखी है, इसके बावजुत इंतिजामिया के ना एहली और मिली भगत के बाईस ये धंदा खतम नहीं हो रहा चीले ये गोश्ट खाने के लिए जमा होती हैं, इससे बाज अकार मोटर साइकल सवार हादसात का शिकार भी हो जाते हैं जबके इन खौफनाक और भूकी चीलों की वज़ा से छोटे परिंदे जिनमें चिडिया, फाकताएं, लालियां शामिल हैं, वो खतम होती जा रही हैं Metropolitan Corporation ने चील गोश्ट की फरोगत रोकने में नाकामी पर अब चीलों को ही खातम करने का फैसला किया है चील को मारने वानों को Metropolitan Corporation की जानब से 1000 रुपे दिये जाएंगे Metropolitan Corporation लहोर से चीलों को मारने की हिकमत अमली अपनाने के लिए तजावी सलब की हैं जिनकी मंजूरी के बाद गैजट नोटिफिकेशन के लिए Section Officer Regulations ने मुरासला जारी कर दिया है Local Government Act 2022 के Section 141 के तहट जारी मुरासले में कहा गया के चील को मार कर लाने वाले शक्स को 1000 रुपे बतार इनाम दिया जाएगा चील मारने वाले शहरी को 1000 रुपे इनाम दियनी की तजवीज National Alliance for Animal Rights Activists and Educates ने इस एकडाम को High Court को चैलेंज करने का फैसला किया है